तो हेलो ऑल स्टूडेंट, आज की ये वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही खास होने वाली है। और साथ में बता दूँ, यहाँ पर मैं आपको ये बताने वाली हूँ कि ओपन बुक एग्जाम वाली खबर सही है या गलत है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर हम आपको बता दें, सबसे पहले जो आप लोगों के लिए अभी बताया गया आपको हर यूट्यूब चैनल पर और एक न्यूज़ है बहुत से, यहाँ पर यही बताया जा रहा है कि ओपन बुक होना है एग्ज़ाम। लेकिन यहाँ पर आप लोग को बता दूँ Mp bord की ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर नहीं आया अभी, ठीक है। तो मेरे ख्याल से अभी आ जाएगा, आज या कल में हो सकता है शाम के भी आ जाए। तो यहाँ पर जब वो आ जाएगा तो आप लोग वहाँ पर देख लीजिएगा। लेकिन अगर आप उससे पहले भी देखना चाहते हैं तो वो भी देख सकते हो आप किस तरीके से। डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दी जाएगी, अभी थोड़ी देर बाद देंगे, वैसे अभी नहीं दी है मैंने, तो आप वहाँ पर जाकर देख लो। और अगर आप देख लेते हो तो उसमें आप सब कुछ पढ़ सकते हो, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर मेरे पास ज़्यादातर लैपटॉप कंप्यूटर वगैरह नहीं है, जिसकी वजह से मैं आपको नहीं बता पा रही हूँ, और मोबाइल में है तो मोबाइल से मैं अभी वीडियो शूट कर रही हूँ। अब यहाँ पर आपको एक और बात बताने वाली हूँ मैं, ये पेपर को रिलेटिव पेपर वाली। तो देखिए मैंने आपसे बोला था प्रत्येक वीडियो में एक पे, एक पेपर का क्वेश्चन दिया जाएगा। तो मैंने अब ये सोचा है कि जब ओपन बुक होनी है आपके एग्जाम, ठीक है, सौ परसेंट ही हो गया है अब तो ये कि ओपन बुक ही होंगे। तो आप लोगों के लिए मैंने क्या सोचा है कि दस तारीख से हम पेपर की तैयारी करेंगे। मतलब अब ये क्वेश्चन अलग-अलग देने की मुझे ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं अभी क्यों दे रही थी अलग-अलग कि अगर मैं एक साथ दे देती हूँ तो बहुत से लोग ऑब्जेक्शन ये उठा सकते हैं कि आपके पास क्वेश्चन कहाँ से आए, तो इसमें मेरे को प्रॉब्लम हो जाती, तो मैंने साथ में नहीं बताया। तो अलग-अलग आपको अब प्रॉब्लम नहीं होगी, आप लोग दस तारीख से डायरेक्टली देख पाओगे। और यहाँ पर ओपन, ओपन बुक में क्या होगा, आप लोगों को पेपर दिया जाएगा तो आप घर पर लेकर आओगे, जैसे आपका रिवीजन टेस्ट हुआ था तो उसी तरह से होगा और उसके सारे सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कराए जाएंगे हमारे यूट्यूब चैनल पर और अदर पर सब पर। तो आप लोग हमारे अपने YouTube channel A.OnlineStudy को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में शेयर कर दीजिएगा। और साथ में आपको एक और न्यूज़ बता दें कि मैंने ये कल ही बता दिया था कुछ स्टूडेंट को कि मतलब ओपन बुक होंगे, और जो कि मैंने ये बताया था कि अब इलेवेंथ में कुछ नहीं होने वाला है, ट्वेल्थ की तैयारी करो, तो मैंने बता दिया था, लेकिन वीडियो नहीं बनाई थी मैंने इसके ऊपर से। और साथ में एक और बात सुन लो, यहाँ पर मैंने बताया था आपको कि तारीख आगे बढ़ने वाली है, तो मैंने आपसे पहले कहा था कि मेरे पास न्यूज़ ऑलरेडी आ जाती है बट मैं बताती नहीं हूँ, लेकिन मैंने तारीख के बारे में बताया था। तो आप लोगों मतलब बहुत से स्टूडेंट थे ऐसे, मैंने ये बताया था नाइन्थ और खासकर मैंने नाइन्थ और इलेवेंथ वालों को ध्यान में रखकर बताया था, लेकिन वो टेंथ और ट्वेल्थ वालों के लिए भी था, मैंने इसमें सभी को बताया था, तो आगे के लिए बताया था। तो अब जो कुछ भी होगा आप लोग देख पाओगे वहाँ पर, और ओपन बुक जो भी एग्जाम होंगे उसको भी आप देख सकते हो, और डिस्क्रिप्शन में लिंक है तो आप वहाँ पर भी जाकर देख सकते हो। Thank you so much.